देखें, आज जो चर्चा करेंगे कि jamabandi जो है, jamabandi संख्या जो है वो क्या है और क्या इसका जो है यूज है, क्यों ये जो है एक तरह से ज़रूरी है, ये तमाम बातें जो है करेंगे। वीडियो को अंत तक देखिए। सबसे पहले देखें, सिंपल एक टर्म में समझते हैं jamabandi जो है क्या होता है उसके बारे में। सबसे पहले हर आदमी का जो है एक बैंक अकाउंट होता है और बैंक अकाउंट में कुछ ना कुछ पैसे होते हैं। तो जो बैंक अकाउंट होता है, तो जो वो पैसा जब आपके अकाउंट में जो पैसा है उसका हकदार आप ही हैं। आप उसको निकाल सकते हैं, आप उसको चाहें तो और उसमें डाल सकते हैं। तो तमाम चीज़ें प्रोसेस जो है आप कर सकते हैं। उसी तरीके से ये जो है एक अगर बात करें राजस्व संपत्ति जो है संपत्ति में जो है एक रिकॉर्ड है, जिसको हम लोग रिकॉर्ड्स ऑफ राइट के नाम से जानते हैं। बैंक, अगर बैंक अकाउंट पिताजी के नाम पे और पिताजी के दो बेटे हैं तो उनकी संपत्ति पे जो है दोनों का एक तरह से समान अधिकार होता है। तो यानी अब इसी तरीके से jamabandi अगर पिता के नाम पे है तो और उनके दो अंश हैं तो दोनों का जो है रिकॉर्ड्स ऑफ राइट जो है वो समान होगा। अब अगर पिता के नाम से jamabandi है तो अब ऐसा तो नहीं कि पिता के नाम से अकाउंट है और पिता के बाद जो है दो भाई हैं तो दोनों उसी अकाउंट में अपना पैसा डाल रहे हैं, निकाल रहे हैं, ऐसा होता है? बिल्कुल नहीं होता। तो क्या करते हैं, दोनों ने अपना अपना एक अलग अकाउंट खुलाते हैं, उसमें जो भी अमाउंट बचा हुआ है उसको आपस में अगर वो शेयर करना चाहते हैं तो शेयर करते हैं, अपने अकाउंट में रखते हैं। तो तमाम चीज़ें जो है इस तरीके से होती है। बस रिकॉर्ड्स ऑफ राइट्स जो है राजस्व संपत्ति रिकॉर्ड में भी ऐसे ही मेंशन होता है, पिता के नाम से जो है jamabandi है और उसका जो है उस समय अगर दो बेटे हैं तो दो पार्ट में कर दिया जाएगा और दो पार्ट करने के बाद जो है उस उनको दोनों को अलग-अलग राइट हो, हो जाएगा। दोनों आप चाहें तो उसमें जो भी है आ, कुछ ऐड करना चाहें रिकॉर्ड में तो कर सकते हैं, उससे अगर कुछ निकालेंगे, कुछ अपना प्रॉपर्टी बेचेंगे तो वो बेच सकते हैं। तो उसी तरह से यहाँ पे एक jamabandi संख्या जो है जिसको रिकॉर्ड्स ऑफ राइट के नाम से जाना जाता है और ये jamabandi संख्या जो है एक नंबर दिया जाता है और उसमें सारे जो है खसरा का जो पूरा रिकॉर्ड जो है एक तरह से सारा उसमें रहता है कि इसमें जो है जो लैंड है उसका मालिक का नाम हो गया, लैंड का यूज हो गया, ये सारा चीज़ है, लैंड का लोकेशन हो गया, ये सभी चीज़ों का जो है जिक्र रहता है। इसमें ग्राम, मोहल्ला, तहसील, जिला, प्रदेश सबका जो है एक तरह से जो है जिक्र रहता है। इसे अगर बात करें तो दस्तावेज और रिकॉर्ड भी कहा जाता है। यह एक ऐसा दस्तावेज है जिसमें ज़मीन से संबंधित हर तरह की जानकारी जो है वो मौजूद है, हर तरह का जानकारी जो है उसमें रहता है।
यह एक ऐसा दस्तावेज है जिसका उपयोग jamabandi भूमि रिकॉर्ड, राजस्व रिकॉर्ड के लिए जो है किया जाता है। या विभिन्न क्षेत्रों में अगर बात करें तो कहीं फर्द, कहीं पर्च या कहीं अन्य नामों से भी ये जो है जाना जाता है। तो भारत का अपना विभिन्न विभिन्न हिस्सों में अगर बात करें तो वो जो है अलग-अलग वो नामों से भी कहीं-कहीं जाना जाता है। jamabandi से किसी भी गांव के अगर बात करें तो अधिकारों के भूमि रिकॉर्ड जो है आपको देखा जा सकता है। jamabandi रजिस्टर में मालिक का नाम, भूमि का क्षेत्र, ये तमाम बातें जो है एक तरह से मेंशन किया जाता है। तो आप सिंपल अगर एग्जाम्पल तौर के समझें तो वो एक आपका पर्सनल अकाउंट हो गया और उसमें जो है कुछ कोई दूसरा दावेदार आपका अंश ही हो सकता है, कोई दूसरा और नहीं हो सकता है। तो ये जो होता है अभी जो वर्तमान में अभी जो सर्वे हो रहा है तो सर्वे में जिसका करंट jamabandi होगा और तो को जो है नाम से जो है एक नया खतियान बना दिया जाएगा। तो जिनका भी कुछ भी त्रुटि है तो वो अपना वो सुधार कर लें। अगर किसी को कुछ पूछना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।